दमस्कार पश्चिम बंगाल के लिए दुर्गा पूजा उसके कल्चरल सिंबॉल से जुड़ा हुआ है ये पूजा वहां के लोगों के लिए समझे की ऑक्सिजन का काम करती है लेकिन पिछले कुछ सालों में आपने ये देखा कि दुर्गा पूजा को लेकर एक अजीब तरह की राजनिती पूरे पश्चिम मंगाल में देखने को मिली दुर्गा पूजा जो की आस्था से जुड़ा हुआ मामला है उसे पूरी तरह से राज्चितिक रंग दे दिया गया साल 2017 में अगर आपको याद हो तो पश्चिम मंगाल सरकार और वहां के मुख्यमंतरी मम्ता बैनर जी ने दुर्गा पूजा और मुहरम जो साथ साथ मनाय जा रहे थे उसमें दुर्गा पूजा के दौरान मूर्ती वे सर्जन पर प्रते बंद लगा दी और मुहरम के जोलूस को उन्होंने हरीजनली दे दी इसके बाद से विवाद दौर पढ़ गया इस मामले को राचनीतिक तोर पर बहुत उच्छाला गया और नतीजा ये हुआ कि मम्ता बैनर जी को इसका खामयाजा उठाना पड़ा उसके बाद में हमने कई बार देखा कि मदर्सों को लेकर या इमामबाडों को लेकर इस तरह से एक सॉफ्ट कॉर्णर दिखा मम्ता बैनर जी सरकार का और नतीजा ये हुआ कि इसको बीजे पी या उनके विपक्षी दलों ने खुब भुनाया मम्ता बैनर जी को ऐसा लगता है कि मुसल्मानों को वो अगर खुश करती हैं तो उन्हें अच्छा खासा वोट मिल सकता है उनके वोट पैंक पर मुसल्मानों का एक बहुत बड़ा प्रबुत्व है और मुसल्मान उनके बहुत बड़े वोटर भी बन गए हैं ये इसमें कोई दोराय नहीं लेकिन हाल के दिनों में जब पिछली बार लोकसभा की नतीजे आये तो तमाम कोशिशों के बाद भी मुसल् से 28 सीटों पर थी वो सिर्फ 28 सीटों पर सिमट कई सैथी सीटों से अब आप अंदाजा लगाए कि बाकी सीटें जीतने में बीजेपी कामयाब रही बीजेपी जिसका एक एजंडा रहा है कि हमेशा वो सौफ्ट हिंदुत्यों के रास्ते पर चलती है बीजेपी ने पिछल बड़ा फाइदा हुआ ठारा सीटे जीतकर बीजेपी पश्रिम बंगाल में दूसरी सबसे बड़ी पार्टी बन गई और तकरिबन वोट फीज्टी में भी जबरदस्त जाफा 40 फीजदी के आसपास 42 फीजदी के आसपास वोट आये थे भारती जन्नता पार्टी को लेफ्ट मुद्दा ये है कि एक बार फिर से पश्रिम बंगाल में दूर्गा पूजा को लेकर राचनितिक रंग या राचनितिक पारा चढ़ सकता है ऐसा हम क्यों कह रहे हैं चोकि पहली बार ऐसा होगा अगर सब कुछ ठीक रहा या अमित्षाह चाहेंगे तो पहली बार ऐसा होग कि जिस दुर्गा पूजा कमिटी के पूजा का उद्गाटन अब तक ममताब एनर्जी करती आ रही थी वो इस बार अमित्षाह करेंगे बिल्कुल साही सुना आपने वो पूजा कमिटी जिसकी पूजा का उद्गाटन अभी तक ममताब एनर्जी करती आ रही थी फीता वो क करते थे लेकिन अब पासा पलट गया है इस कमिटी में अब कार्थिक पैनर्जी का उतना प्रभुत्व रहा नहीं नतीजा यह है कि इस बार ममता बैनर्जी को नहीं बुलाया जाएगा अब इस कमिटी को कौन हेट कर रहा है आपको यह भी बता दें बीजेबी के स्टेट उद्गाटन करने आ सकते हैं बड़ी बात बता दें कि बीजेबी की तरफ से जो स्टेट यूनिट है बीजेबी के बीजेबी की उसमें सायंतन बसू इस वक्त सचिव है और वो इस कमिटी को हेड कर रहे है इस वक्त तो अब चुंकि बीजेबी का कोई शक्स बैठा हुआ ह इसलिए ये उमीद की जा रही है कि अमित्शा आ सकते हैं वैसे भी पश्रिम बंगाल पर पूरा फोकस है आपको भी पता है पूरा फोकस है बीजेबी का अब हाली में जो दो सालों तक अमित्शा ने मेनत की नतीजा ये रहा कि 2016 में जब चुनाव हुए तब पार्टी ने जब लोकसभा के चुनाव हुए तब पार्टी ने अच्छा कमाल किया पंचाय चुनाव में पार्टी ने अच्छा कमाल किया और जो बीजेबी लगातार अच्छा करती जा रहे है इसी वजह से मम्ताबन जी चड़ी हुई है बीजेबी के कारेकरताओं को बार बार निशा तो आप जब ममताब एनजी के गढ़ में जो सबसे बड़ी संपती है बेंगॉलियों की या पश्यम बंगाल के लोगों की जब उस पर बीजेपी अपना कबजा जमालेगी तो इसका एकर्ट यह भी हुआ कि वहां के सीधे लोगों की घरों तक बीजेपी अपनी पहुंच बन और इस धर्म के जरीए वोट को भी जोड सकती है इस पॉलिसी पर बीजेपी काम कर रही है नतीजा यही है कि अब ममताब एनर्जी की बौखलाहट आने वाले दिनों में और बढ़ सकती है हम इसलिए बार बार कह रहे हैं कि अब चुंकि मौका बदल चुका है अब सब कोई दोर आए नहीं है कि जब 2021 में चुनाव होंगे तब सत्ता बदलने में जनता देर नहीं करेगी कि बंदुगार्ण कि आपना देर सो भाई के हमार नमश्कार भारो तेर एग ये जववार पोथिये आपना देर आमार किसान भाई देर ओबोदान अमोल्यो आर ताई आमार चाची भाई देर एई विपूल जोनो समोगम तेके आमी खूब आनन्दितो बंदुगार्ण अमार शोरकार आपना देर शोरकार किसान दोरोदी शोरकार अभी हाली में हमारी सरकार ने एक ऐसा फैसला लिया है जो पस्टिम बंगाल के किसानों के जीवन में भी एक बहुत बड़ी नई ताकत देने वाला है साथियों पहले हर सरकार के पास MSP की बड़ोत्री की मांग की गई अनेक कमिशन बैटे कमिटिया बैटी हर बार उसको टाल दिया गया MSP बढ़ाने की फाईलों को दबोच करके रख दिया गया किसानों को MSP सही मिले इसके लिए किसान मांग करते रहे आंदोलन करते रहे लेकिन न राज्जों की सरकारों ने सोचा न दिल्ली में बैटे विये लोगों ने किसानों की सुरी ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद आज लागत का डेड़ गुना किसानों को MSP देने का निड़े आज हमारी सरकार ने कर लिया भायों भेनो इसके कारण दान के समर्थन मुल्य में MSP में सरकार ने प्रती क्विंटल दो सो रुपिया की बडोतरी की है इसी तरह MSP में पौने तिन सो रुपिय की बडोतरी की गई है मक्के के लिए पौने तिन सो रुपिय लगबग ग्यारा सो रुपिय क्विंटल लागत के उपर मक्के का समर्थन मुल्या सत्रा सो रुपिय कर दिया गया है साथियों मक्के के अलावा जवार रागी जैसे पौस्टिक और फाइबर से परिपुर्ण नाज के लिए भी लागत के उपर 50% से अधिक का लाव सूनिश्चित किया गया है खरीब की इन अहम फसरों के सरकार ने कुछ महिने पहले और जिसका बंगाल से सीधा समन्द है जूट के MSP में हमने 200 रुपिया प्रती क्विंटल बढ़ोतरी की है साथियों जब 2014 में हमारी सरकार मनी थी तब जूट की आउसत किमत प्रती क्विंटल 2000 रुपिय से भी कम थी पिछले वर्षों में जूट की प्रती क्विंटल कीमत को हमले 1700 रुपियों से ज़्यादा बढ़ोतरी की है इस फैसले का पसिम मंगाल के जूट के जो उत्पादक हैं उन हमारे किसान भाईयों को फैदा हुआ है किसान हमारा अन्न दाता है गाव हमारे देश की आत्मा है कोई भी समाज तब तक आगे नहीं बढ़ सकता है जब तक उसका किसान अगर उपक्षित रहता है को कोई भी देश तब तक आगे बढ़ नहीं सकता है जब तक गांव आगे न बड़े